अब ये बंदा तुम्हारे भाई को हैक लगा के भी नहीं पेल पाया। हम दोनों के दोनों ज़िंदा है भाई, एक बंदे को भी पेटी नहीं बना पाया ये। तो यार मेरे ख्याल से इससे शर्म की बात कुछ होगी नहीं ज़िंदगी में। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरा न्यू पबजी दो मोबाइल गेम प्ले वीडियो में। तो देखो यार, आपको पता है कि मैं पंगे लेते रहता हूँ, है ना? कभी सांप से पंगे, कभी कैंपरों से पंगे भिड़ जाते, लेकिन यार इस मैच में कतई हैकर हुकर आ जाते, बिल्कुल सस्ते टैप। और सामने हैकर है और तुम्हारा भाई उससे पंगे न ले, ऐसा शायद कभी नहीं होगा, है ना? तो मैं फ़िलहाल के लिए नोवो आ रखा हूँ, यहाँ पे बंदे पेलते फिर हैकर को पेलेंगे। और ये हमारे भाई बड़ी मुश्किल से लैंड करते हैं, लैंड करके भैया कतई बेहोश टैप हो जाते हैं, तो इनकी तो यहीं पे पेटी बन चुकी है है ना? तो थोड़ी बहुत लूट चाहिए यार ज़िंदगी में, मतलब M4 है लेकिन गोलियाँ कम है अभी, क्योंकि यार तुमको पता ही है अंधा प्री फायर वगैरह देते तो गोली खत्म टैप हो जाती है। और इतने में ही इनका एक दोस्त यहाँ पीछे भगा होता है, तो उसे पकड़ता हूँ मैं। और यहाँ पे मेरे ख्याल से मैं दो निहत्ते बंदे पेल चुका हूँ, है ना? दोनों के दोनों निहत्ते नंगे बिल्कुल, मतलब दोनों भाई बिल्कुल इस आस में आए होंगे कि भैया आज नोवो जाएँगे, डेढ़ पैड केडी पड़ेगी। और केडी बढ़ने का तो पता नहीं, लेकिन घट जरूर गई है, क्योंकि भाई नंगा ठिले यार, केडी कैसे नहीं घटेगी। तो आगे की तरफ मैं बढ़ रहा हूँ, है ना? लूट लाट ठीक है भाई, जितनी भी लूट हो आगे बढ़ना ही पड़ेगा, बंदे पेलने ही पड़ेंगे, क्योंकि आगे बढ़ के बंदे नहीं पेले तो यार किल और केडी कैसे आगे जाएगी। और यहाँ पे तैयार हो जाओ, क्योंकि मैं इतने सारे किल चोरी करने वाला हूं ना, मतलब इस मैच में कई लोग मुझे गाली देंगे। अभी देख लो यार, मतलब दो तीन किल ऐसी चोरी करता हूं जैसे हलवा पड़ा हो सामने।
ठीक है। और आया। एक वाइट का रह गया।
अब यहां पे तुम्हारे भाई ने तीन किल चुराए और एक बंदे को अपनी मेहनत से पेला, मतलब मेहनत तो क्या ही लगी, एक ही शॉट पेला और भाई धड़ पे नॉक। लेकिन उस बंदे ने मेरे ख्याल से इन तीनों को नॉक करके रखा था, तो तीनों की पेटी बनाई, किल चोरी की अच्छे से, एक बोट भी आ गया। तो यार यहाँ पे खड़े खड़े बिल्कुल हलवे की तरह मुझे पांच किल मिल चुके हैं, है ना। तो भैया स्टार्ट काफी बढ़िया हो चुका है, लेकिन आगे जाके गलत सीन दबा के होंगे। तो देखो किल भी चोरी कर ली, उन किल चोरी की पेटियों से लूट भी चोरी कर ली, अब ठीक ठाक लूट मिल चुकी है। तो देखो आगे बंदे धड़ पैड़ गोलियां चला ही रहते, तो यार हमें भी जाना चाहिए। और यहाँ पे भी यार बंदे लेटे पड़े होते ऊपर, तो यहाँ भी गलत सीन होंगे।
अब यहाँ पे मैं एक बहुत ही सस्ता स्प्रे देता हूँ, है ना। और यार यही सस्ता स्प्रे अगर मैं आगे जाके करूँगा तो यार मेरी पेटी पक्का बना देगा हैकर। लेकिन वहाँ पे जाके यार तुक्के तुक्के भिड़ जाते तो यार वो टाइम आने ही वाला है, ज्यादा देर है नहीं उसमें। लेकिन देखो फिलहाल के लिए कोई बंदा मेरे ख्याल से टावर के ऊपर लेटा पड़ा है, तो उसे ढूँढने की कोशिश चल रही है अभी। और देखो यहाँ पे मुझे अच्छे से पता है कि अगर मैं पूरा ऊपर चढ़ूँगा ना कंटेनर के, बंदा मुझे जरूर पेलेगा, किसी ने स्कोप यहीं खोला है। लेकिन उसके बाद भी ढीठ होने के कारण मैं वही करता हूं।
कोई बंदा आ गया।
और देखो यार इसमें सारी की सारी गलती मेरे ढीठता की है, ठीक है। मुझे पता है ऊपर मैं पहले चढ़ा, पहले भी गोली चली, अभी भी चलेगी, बंदा लेटा है कहीं पे, लेकिन उसके बाद भी ऊपर चढ़ रहा हूं मैं। मुझे नहीं पता क्यों मैंने ऐसी हरकत की, लेकिन हाँ अब नोक होके रिवाइव हो चुका हूं तो यार थोड़ा तमीज से खेलना पड़ेगा अभी। और जैसे मैं ये सोचता हूं कि यार अब तो तमीज से खेलेंगे, ये लोग हम पे धैड़ पैड़ रस कर देते हैं। तो हीलिंग हीलिंग पोत चुका हूं मैं, है ना, दोबारा ऊपर चढ़ने वाला होता हूं, लेकिन नीचे आता हूं और अब इन्हें पेलते हैं जरा।
यहाँ से आ गए।
तो देखो ये लोग मुझे नॉक करने के बाद धैड़ पैड़ से रस करते हैं, है ना। दोनों बंदों की हम धैड़ पैड़ पेटी बना देते हैं, लेकिन जहां तक मुझे लग रहा होता है कोई ना कोई टावर में जरूर होगा। और क्योंकि फ्लेयर भी चल रखी है, है ना, डिरॉप भी आ चुका है, बंदा लूट के मेरे ख्याल से नीचे कूद चुका है, तो उसे पेलने के लिए आगे बढ़ता हूं मैं। और देखो कहां भग रहे होते भाई पूरी जान लगा के। अब आपको क्या लगता है कि ये बंदा इधर से भग के क्या करने वाला था? ठीक है, जहां तक मुझे पता है ये कतई जहरीला डसीला सांप बन जाता। मतलब देखो मैं इतना मतलब जोश में नहीं भागता आगे तो शायद ये मुझे डस पाता, मैं निकल लेता यहां से। लेकिन भैया इसे भगते भगते पकड़ लिया तो पेटी जरूर बन गई। और देखो ये बंदा जब सांप बनता तो क्या ही सीन होते भाई। एम टू फोर नाइन सौ गोली वाला सांप यार बहुत ज्यादा खतरनाक होता है। मतलब यूएमपी सप्रेस वाले भी जहर होते हैं, लेकिन भाई ये भी खतरनाक ही होगा। सौ गोली यार रुकेगी नहीं बिल्कुल भी। खैर इनको पेलने के बाद मैं उठाता हूं बग्गी और निकल लेते हैं यहां से, है ना। मुझे लगता है कि यार नोवो खाली हो गया, कोई बचा नहीं है यहाँ पे। लेकिन मेरे ख्याल से सीन क्या होता है, बंदे नोवो के घर घूर लूट के गाड़ी लेके आगे की तरफ जा चुके हैं, है ना। तो मेरा टीममेट चिल्लाता भैया कतई जहर लैग हो रहा है, बंदे जरूर है यहाँ पे। और मुझे इतने में ही दो गाड़ियां रुकी पड़ी मिलती है यहाँ पे और बंदे भी होते हैं।
तो देखो यहाँ पे तीन बंदे खड़े होते हैं, ठीक है। पेट्रोल पंप में ये लोग क्या कर रहे थे मुझे नहीं पता, मैं बस आखिरी बंदे को ढूंढ रहा होता हूँ कि भाई वो है किधर, है ना। लेकिन जिस हिसाब से वो बंदा उधर रुका हुआ था बिल्कुल आस छोड़ के यार, मुझे नहीं लगता इनका कोई भी बंदा इधर होगा, और अगर होगा भी तो वो अब कद्दू भी सामने नहीं आएगा, क्योंकि तीनों बंदों की पेटी बन चुकी है। मैं गाड़ी से उतरता हूँ, मैं धड़ पैड लेटता हूँ, है ना, ड्रॉप शॉट पेलने के लिए, लेकिन कोई आता नहीं तब तक। मैं खड़ा होता हूँ, एक बंदा कूदते हुए सामने आता है, तो उसको कूदते हुए वापस भेजते हैं और पेटी तीनों की बन चुकी है। और अब तैयार हो जाओ क्योंकि तुम्हारा भाई जाने वाला है हैकर से पंगे लेने के लिए, है ना। रोजा की पहाड़ी में ही होंगे गलत सीन, टेंशन मत लो।
उतर जा उतर जा।
अब जब ये बंदा मुझे पेलता है ना, मैं चिल्ला उठता हूं कतई। मेरे घर वाले भैया डंडा लेके आ जाते, बोलते भाई हल्ला कम कर, है ना। तो पहले मैं बोलता हूँ भैया इतना खतरनाक स्प्रे कैसे। देखो मैं पहली बार में सीधा हैकर नहीं बोलता है ना, क्योंकि यार क्या पता बढ़िया खेल रहा हो बंदा, लेकिन भाई सकारे चला रहे थे, है ना, एम फोर होती तो बात बनती। खैर वो सब छोड़ो यार, आगे देखो क्योंकि आगे अभी बहुत पंगे होने वाले हैं। तो वो बंदा इतने दूर से सकारे चला रहा है और सारी गोलियां लग रही हैं। अब देखो जिस बंदे ने कार 98 पे ली, जहां तक मुझे पता है वो कोई हैक हुक नहीं कर रहा है, है ना। ये मैं अपनी मूर्खता की वजह से ठिलाऊं, लेकिन वो बंदा जिसे मैंने अभी नॉक किया था, है ना, जिसके पीछे वाइट ही था, है ना भैया, नाम के पीछे वाइट ही था, तो हाँ यार वो बंदा कतई जहर हैक लगा के सकारेल वगैरह पेल रहा है। तो यहाँ पे मैं मेरे ख्याल से दो या तीन बार नॉक हो चुका हूँ, लेकिन यार हार नहीं मानेंगे अभी। ऐसे कैसे हार मान ले यार, पेटी जरूर बनानी होगी इनकी। और वो बंदा कतई बहुत तेजी से आगे भी आ जाता है।
देख भाई हम जीत सकते हैं तो सिर्फ़ एम टू फोर से जीतेंगे वरना तो
और इस चीज के बाद ना भाई मुझे 100% पता चल जाता है कि ये नुबड़ा हैक लगा के खेल रहा है, है ना। इतने दूर से सकारे पटका रहा है, ठीक है मेरे पे वेस्ट नहीं है, लेकिन भाई गोली मिस तो होनी चाहिए, है ना। और देखो ऐसा नहीं है कि अभी तक मुझे ये लग रहा था दिमाग में कि हो सकता है, हो सकता है कि कतई तगड़ा खेल रहा हो, तो तुम्हारे भाई ने उसका वाईटी चैनल भी खोला और भाई साहब जो गंदगी मिली मुझे वहां पे।
पीक दिखते ही फोड़ रहा है एक और गाड़ी आई उनके।
और देखो यहाँ पे क्या होता है, उनका एक बंदा मैं दूर नॉक करता हूं जिसका मुझे नहीं लगता मुझे किल मिल पाएगा, क्योंकि वहां पे एक और स्क्वाड आ चुकी है। लेकिन हमारे हैकर नुबड़े कहां पहुंच गए हैं देखो जरा।
अबे भाई मैं किधर पेड़ पे आ गया पेड़ पे आ गया साला वो तो।
अब बंदा इतना जहर स्प्रे कर रहा है कि भाई मैं उसे देख भी नहीं पा रहा हूँ ठीक से, और भाई मैं नॉक भी हो जा रहा हूँ। उसके ऊपर से मेरे टीममेट पे भी गोलियाँ लग चुकी हैं दो चार। तो खैर मैं रिवाइव हो चुका हूँ। देखो हीलिंग करने का टाइम नहीं है, टाइम है इसकी पेटी बनाने का।
चल साले।
अब ये बंदा तुम्हारे भाई को हैक लगा के भी नहीं पेल पाया। हम दोनों के दोनों ज़िंदा है भाई, एक बंदे को भी पेटी नहीं बना पाया ये। तो यार मेरे ख्याल से इससे शर्म की बात कुछ होगी नहीं ज़िंदगी में। होगी क्या? मुझे नहीं लगता यार इससे ज़्यादा शर्म की बात कोई होगी। मतलब यार तुम हैक लगा के गंद फैला रहे हो गंद गेम में, उसके बाद भी ठिल रहे हो। भाई ये तो नूबड़ापन की अलग ही लेवल है। और देखो मैं नहीं चाहता था कि मैं किसी भी ढंग के बंदे को ऐसा बोल दूँ, है ना, हो सकता था ये ढंग का बंदा हो। तो इसके नाम के पीछे वाईटी लगा होता है, मैं चैनल खोलता हूँ और भाई वहाँ पे बंदा सिखा रहा है कि कैसे हैक करें। मतलब गेम पे तो गंद फैला रखी है ही भैया, youtube पे नहीं छोड़ा इन्होंने, है ना। तो देखो भाई लोग, अगर आप उसका चैनल सर्च करते हो तो क्या होगा, फालतू में उसकी प्रमोशन होगी जो कि मैं नहीं चाहता। तो देखो अगर आपको मेरी बात पे विश्वास नहीं है तो आप देख सकते हो, और अगर विश्वास है तो मत देखो यार, क्योंकि मैं नहीं चाहता किसी ऐसे बंदे का चैनल प्रमोट हो, मैं बिल्कुल नहीं चाहता, क्योंकि ऐसे नुबड़ों की वजह से यार ढंग के बंदे भाई लीडर बोर्ड पे नहीं बैठते, है ना। जो बंदा मेहनत करके खेल रहा है वो नीचे पड़ा रहता है, और ये नुबड़े यार क्या ही बोलूं।
यार इतनी सारी गोली क्यों चलती है? ये भाई फक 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 फक
और पीछे से न जाने कौन सी स्क्वाड का बंदा आ जाता है, खैर उसको मैं पेल देता हूं। और अगर भाई लोग यार आपने अभी तक लाइक के बटन को पेला नहीं है ना, तो जैसे मैंने इस हैकर नुबड़े को पेला वैसे ही आप लाइक के बटन को पेल दो, मतलब बनता है यार। देखो सांप का चक्कर, मौत से टक्कर, चार बंदों से टक्कर, यार ये तो ये सब तो होता रहता है, लेकिन भाई हैकर को भी पेल दिया यार, तो एक लाइक तो बनता है मेरे ख्याल से। पेल दो लाइक के बटन को, नीला टैप कर दो, हाँ ना। खैर यहाँ पे पीछे दो बंदे होते मेरे ख्याल से, एक को कोई ए डब्ल्यू एम चटका देता है और जिस पे ए डब्ल्यू एम है वो लोग आगे से गाड़ी ला रहे होते हैं, तो अंधा स्प्रे देता हूं मैं।
यार इसका।
तो यहाँ पे वो लोग गाड़ी लेके भग रहे होते हैं, मैं बहुत सारी गोलियाँ पेलता हूँ और डैमेज भी बहुत होता है, लेकिन कोई नोक होके नहीं देता। तो करना क्या है यार, इनसे भी पंगे लेंगे। मतलब अभी मुझे सेफ खेलना चाहिए ताकि वीडियो बन जाए, है ना, कतई खतरनाक वीडियो बने, लेकिन तुम्हारा भाई उसके बाद भी इनसे पंगे लेगा। भैया तीस किल ऐसे कैसे होंगे यार, तीस किल तो करने ही पड़ेंगे। हैकर को पेल दिया, उसके ऊपर से तीस किल भी हो जाए जिंदगी में यार, तांबे पे सुहागा हो जाता है बिल्कुल ही।
चढ़ रहे हैं घर के अंदर तक जा रहे हैं सारे।
अब यहाँ पे मैं एक बंदे को पकड़ के बहुत ही ज्यादा डैमेज देता हूँ, है ना, लेकिन बंदा ठिल के नहीं देता और पीछे की तरफ भाग लेता है। तो देखो यहाँ पे आगे चार बंदे, अभी अपने पे जोन होगा नहीं, है ना, और फिर भी यार ढीठ होने के कारण, जोन ना होने के कारण भी, उसके बावजूद भी, कारण क्यों कह रहा हूं मैं, उसके बाद भी हम यहाँ पे लड़ते रहेंगे। और भाई लोग देखो तुम्हारा भाई डेली रिहो टीवी पे स्ट्रीम करता है रात के नौ बजे से, अगर गलत सी ना हो तो यार आप मुझे वहां पे फॉलो करना मत भूलना, रिहो टीवी की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी। आओ यार, क्योंकि परसों ही मेरे ख्याल से वहां पे भी हैकर से पंगे हुए थे, वहां पे नूबड़े ने मुझे पेल दिया था, लेकिन हाँ कोशिश चलती रहती है। और वहां पे पोको का भी गिव अवे चल रहा है, तो आओ यार पबजी खेलो और आप पे चांस है पोको जीतने का, दिक्कत किधर आ रही है। लिंक डिस्क्रिप्शन में रिहो टीवी की।
हाँ वो दिखा ना मुझे। इसकी पीटी बनाना ही पीटी कर दिया उसने रोड पर।
और भाई ऐसा नहीं है कि ये लोग संभल के खेलेंगे, नहीं भैया ये भी जोश में रसरूस कर रहे होते हैं। और इतने में ही एक बंदे को पकड़ लेता हूं मैं पीछे ही।
बॉल के पीछे गया। इजी है।
और देखो इस मैच में किस्मत काफी बढ़िया चल रही थी, मतलब अभी भी जिंदा है, तो मैंने सोचा क्यों ना नेट करके भी देख लूं इस बार।
ओ नाइस।
और देखो जैसे इस नेट के साथ एक बंदा नॉक होता है ना, नेट फटते ही जब बंदा नॉक होता है, मैं समझ जाता हूं, मेरे दिमाग में यह आता है कि भाई ये मैच में कुछ भी कर ले भाई तेरी पेटी नहीं बनेगी। मतलब ठीक है अगर नंगा बाहर भगूंगा तो पेटी बनेगी, लेकिन इस मैच में किस्मत पूरी की पूरी मेरे साथ होती है। इसलिए मैं बोलता हूँ यार ऐसा नहीं है कि आप सेफ खेलेंगे, क्योंकि देखो किल भी ठीक ठाक हो गए, मुझे सेफ खेलना चाहिए थे कि ताकि वीडियो बन जाए, लेकिन तुम्हारा भाई देखता है कि यार किस्मत अपने साइड है तो धड़ पेड़ रस रूस करेंगे, लेकिन मतलब ठीक ठाक करेंगे ना, बदतमीजी से करेंगे तो यार पेटी तो बनेगी, पक्का बनेगी, हलवा नहीं बैठे वो, वो लोग भी, वो लोग भी पेटी बनाएंगे, लेकिन किस्मत अपने साथ है इसलिए भैया रस रूस चौड़ में कर सकते हैं।
है वो।
और मेरे ख्याल से ये जो बंदा जिसकी मैंने अभी पेटी बनाई, ये इसे बचाने के लिए आया था आगे, ये समझ गया यार हम ढीठ है बिल्कुल ठीपी लेके बैठे, हम उसे रोड पार करने नहीं देंगे। तो हमारे भाई पीछे भग रहे थे और पीछे भगते भगते पेटी बना दी। अब देखो सीन क्या होता है, जिसे बचाने वो आ रहा होता है वो अभी तक जिंदा है, मतलब नॉक पड़ा होता है, लेकिन उसकी पेटी पहले बन जाती है। खैर वहां पे एक ही बंदा बाकी होता है और मुझे पता है यार वो भी ठीपीपी लेके बैठा है यार, वो बंदा भी ढीठ है हमारी तरह। तो मैं बोलता हूँ यार अभी टाइम है, देखो ज्यादा रिस्क नहीं लेंगे, तीन बंदे पेल दिए पूरी स्क्वाड के, काफी है, काम चलता है, अभी बढ़िया किलो रखे, कहीं और जाके रस करेंगे।
और यहाँ पे अगर जोन साथ देता, जोन यहीं पे होता तो मैं ज़रूर रस करता, लेकिन यार जोन भैया से पंगा यार सोच समझ के लेना पड़ता है। तो वहाँ से मैं निकलता हूँ, आगे देखो, आगे घर पे रस करेंगे अब, है ना, क्योंकि जोन छोटा हो चुका है, एक आध घर ही बाकी है। तो मैं घुमा ही रहा होता हूँ गाड़ी कि मुझे ये आगे दो बारन हाउस मिलते हैं और भाई इस इन दो बारन हाउस में चार बंदे बैठे पड़े हैं। तो करना क्या यार, गाड़ी ठोकता हूं मैं यहाँ पे, देखेंगे बंदे किधर हैं और फिर अंधा घुस जाएंगे कतई धैड़ पैड़ और पेटियां बनाना चालू करेंगे बिल्कुल ही।
ऊपर ही है। देव देख
और हमारे ये भाई देख रहे होते हैं कि यार कार तो आई लेकिन बंदे किधर हैं, और जैसे भाई बाहर की तरफ देखते हैं सीधा नॉक कर दिया है, लेकिन फुटस्टेप एक और बंदे के आ रहे तो यार रिवाइव हो ही जाएगा जहां तक मुझे पता है। और तैयार हो जाओ क्योंकि यार जो बगल वाले बारन हाउस में बंदे बैठे होते हैं ना वो भी इधर आ जाते हैं।
पूरी स्क्वाड है बे।
और यहाँ पे ना मैं पूरी जान लगा के ये कोशिश कर रहा था कि भाई मेरी पेटी बूटी ना बन जाए, क्योंकि देखो जो रोझोक की पहाड़ी में जो भी मेहनत की हैकर हुकर नूबड़ों को पेलने के लिए यार वो सब कद्दू में मिल जाती तो दुख बहुत होता दिल पे।
क्या बंदा है क्या? ओ तू वही है ओम वाला तू वही है ओम वाला नहीं।
और ये लो एक और बढ़िया तरीके का सांप देखने को मिल गया भैया, भाई ए डब्ल्यू एम लेके बैठे हैं। वो तो अच्छा हुआ भैया सपोर्ट वगैरह कर लिया मैंने, नहीं तो भाई वो कार पे बैठते जो ही पेटी बनाता ना यार अलग लेवल पे होती। तो देखो यार मुझे पक्का नहीं पता था उस बंदे पे कौन सी बंदूक है, तो मैं पहले डीपी से दो तीन गोली उसके पेलता हूँ, वापिस कवर में आता हूँ और पता चलता है यार भाई पे ए डब्ल्यू एम होती है, वो अपनी गोली चलाता है, फिर मैं दोबारा पीक करता हूँ और तब पेलता हूँ, है ना। तो देखो यार जब भी बंदों पे ए डब्ल्यू एम वगैरह होती है तो धड़ पेड़ कवर से बाहर जाओ, दो चार गोली पेलो, कवर में वापिस आओ, और जैसी वो बंदा अपनी गोली पेले दोबारा पीक करो और पेटी बना दो कतई। खैर यहाँ पे मैं फुल बूस्ट वगैरह पेल देता हूँ, है ना, क्योंकि ये बूस्टर भैया घर तो मैं लेके जाऊंगा नहीं, है ना, यहीं पे खत्म हो जाएंगे, तो सबके सब मैं पेल देता हूँ। टाइम आ गया है गाड़ी पे बैठ के निकलने का, यार फट बहुत रही होती है क्योंकि देखो कौन कहाँ पे सांप बनाए हमें कद्दू भी नहीं पता। लेकिन यहाँ पे मुझे क्या करना चाहिए, मुझे एक स्मोक कर देना चाहिए ताकि गाड़ी में बैठते कोई गोलियां ना पेले। लेकिन यार मैं ऐसा कद्दू भी नहीं करता क्योंकि मैं हूं बहुत ज्यादा ढीठ, और ये ढीठ था यार कई बार मेरी पेटी बनवा चुकी है, लेकिन यार इस बार कोई बगल में सांप नहीं बना होता तो ठीक है भैया जिंदा हैं, आगे बढ़ रहे होते। और आगे बढ़ते बढ़ते ही मुझे एक दूर पे एक सांप लेटा हुआ दिख जाता है, तो यार अब गाड़ी घुमाएंगे और पेटियां बनाएंगे कतई धड़ पैड़।
और देखो ज्यादातर सांप क्या करते हैं, खेलते हैं हम साथ साथ हैं, मतलब दोनों भाई भले ही कवर फायर नहीं देंगे लेकिन सांप साथ साथ बनेंगे। तो देखो यार दूसरा उसका टीममेट किधर पे सांप बना होता है, देखो यार मजे करो।
ये रहा यहाँ पर नीचे पीछे देखा। जी जी।
और इसी के साथ कतई चिकन चुकन लिखा आ जाता है। मैं अपनी किल्स पे देखता हूँ और भाई तीस हो रखी होती है। मैं बोलता हूँ यार मजा टैप ही आ गया। और देख रहे हो मतलब एक गिल्ली सूट वाले बंदे की वही सामने पेटी बनाई, उसका टीममेट उसके बगल वाले पेड़ में लेटा था, लेकिन भाई ने गोलियां नहीं चलाई क्योंकि यार भाई को अपनी जान ज्यादा प्यारी थी। मतलब दोनों भाई साथ में लेटेंगे लेकिन भाई कवर के नाम पे कोई कद्दू कुछ नहीं देगा। और ऊपर से वो दूर से बंदा एम फोर पटका रहा था, भाई काफी डैमेज दिया भाई ने, बढ़िया स्प्रे था। लेकिन आखिर में हमारी डीपी चिपक जाती है और भाई की भी पेटी बन जाती है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतने ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते लाइक के बटन को पेलना मत भूलना यार, मतलब क्या ही गलत सीन हुए, हैकर को तो पेला ही पेला, उसके साथ साथ तीस की यार एक लाइक बनता है कतई नीले जोन की तरह, इस नीली, ये नीली है ना, इस नीली डासिया की तरह नीला कर दो लाइक के बटन को, पेल के रख दो कतई। और देखो भाई लोग यार हैक हुक करके मतलब क्या फायदा, ठीक है। उसके बाद भी ठिल रहा है वो बंदा, हैक लगा के पेलने के बाद भी, मतलब जितनी भी वो गोली चला रहा था सारी की सारी लग रही थी अगर हम कवर में नहीं थे, और बंदा वो भी सकारेल चला रहा था। देखो एक टाइम के लिए वो एम फोर चलाता ना, मैं चेक चुक नहीं करता कि भाई ये हैकर है कि नहीं, लेकिन यार सकारेल से सकारेल ठीक गन है, लेकिन भैया उस लेवल का स्प्रे कद्दू भी नहीं होता सकारेल से, ठीक है, जहां तक मुझे पता है, क्योंकि यार रिकॉइल तो हर गन में होता है, लेफ्ट राइट सारी गने जाती हैं और सारी की सारी गोलियां पेलना यार हलवा थोड़ी चल रहा है यार यहाँ पे। तो देखो भाई लोग प्रैक्टिस करो, ट्रेनिंग ट्रेनिंग करो ताकि आप ऐसे हैकर नूबड़ों को पेल दो, है ना। तो आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आप यहाँ पे नए हो तो Subscribe करो और भी ऐसे गलत सीन, गलत पंगे और सस्ती कमेंट्री के लिए।